स्टॉक मार्केट में आज क्या ट्रेट करें PNB होसिंग फाइनेंस में बहुत समय के बाद ब्रेकाउट हुआ है आप शॉर्ट टम ब्रेकाउट में इसको देख सकते हैं 569 का प्राइस चल रहा है दोस्तो अभी पहले हमने आपको 560 के लेवल पर बताया था कि आप इसको बाई कर सकते हैं अब इसने अपना सालबर का ही तोड़ा है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टॉंग परफार्मर है हम अगर इसका चार्ट देखें तो हमको पता लगेगा कि बहुत दिनों के बाद दुबारा इसकी प्राइज में रिकवरी है हुई है तो हम आल टाइम चार्ट में जाके देख लें कि किस लेवल से गिरावट हुई है इसमें ये प्राइज आपने PNB हाउसिंग की देखिए 1633 रुपए से एक बार पहले गिर के इसमें रिकवरी आई थी तो ये उपर 670 की लेवल पर गया था फिर से बहुत दिनों के बाद दोस्तों इसमें वॉल्यम आना शुरू हुआ है तो ये अब अच्छा परफॉर्म कर सकता है इसको स्विंग ट्रेडिंग में लेके अगर हम एक से दो महने का टाइम दें तो बहुत अच्छा मुवमेंट आ सकता है हम जाके देखते हैं कि FIA और मिचल फंड के होल्डिंग क्या कहती है तो PNB में अगर कोई एसा स्टॉक आप स्टडी करके रखते हैं तो आने वाले दिनों में बार-बार आप उसमें पोजिशन बना के रख सकते हैं प्रमोटर के होल्डिंग है यह तो यहाँ पर अभी के लिए आप PNB हाॉसिंग देख सकते हैं दूसरा कौन सा स्टॉक है जो हम देख सकते हैं अभी इंट्राडे के लिए इंट्राडे के लिए दोस्तों एक मेटल में पूरे सेक्टर में अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है अच्छा वॉल्यूम हो रहा है टाटा स्टेल सेल ये अच्छे से चल रहा है अब यहाँ पे एक यूनिवर्सल केबल है जो 15% तेजी के साथ है सबस्यादा वॉल् स्विंग ट्रेडिंग के लिए शॉर्ट टेम के लिए रखना या फिर लंबे समय के लिए रखना दूनों ही सजिस्टेड है तो गुदावरी पावर एक आप देखेंगे दूसरा यूनिवर्सल केबल तो काफी बढ़ चुका है तो आप एक मोल्ड टेक पेकेजिंग पे ध सवाल भेजिए अगर आपकी तरफ से बराबर रिस्पॉंस मिलता रहा तो हम हर दिन आपका सपोर्ट करते रहेंगे डेली लाइव स्ट्रिमिंग के लिए आप आईए और लाइव मार्केट में इस तरह के शॉर्ट वीडियो लॉंग वीडियो आपको मिलते रहेंगे